नमस्कार दोस्तों, इस UPSC terminology सीरीज में हम आज देखेंगे 75 बाई 25 INITIATVE, 75 बाई 25 पहल, ये क्या है। इसको डिस्कस करने से पहले हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो अपने आप पता चल जाएगा क्या है ये। आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन है, 75/25 पहल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है। पहला कथन है, भारत की आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने तक देश में 25 विश्व स्तरीय बैंकों की स्थापना करना इसका लक्ष्य है। भारत की आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने तक देश की सेना को 25 परमाणु पनडुब्बियां उपलब्ध करवाना। वर्ष 2025 तक उच्च रक्तचाप और मधुमेह वाले 75 मिलियन लोगों को मानक स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करवाना। और लास्ट है, वर्ष 2025 तक 75 मिलियन लोगों को नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में रोजगार प्रदान करना। ये क्वेश्चन का फ्रेम पूरा UPSC लेवल का है और UPSC ऐसे क्वेश्चन पूछती भी रही है, हमेशा हर पेपर में एक दो क्वेश्चन ऐसे आते हैं। तो इसको आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या है। तो हम इसको डिस्कस करते हैं, ये है क्या। 75/25 ये भारत के केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा इसको जारी किया गया। कब जारी किया गया? मई 17 2023 में जारी किया गया, 17 मई 2023 में। और यही 17 मई को मनाया जाता है विश्व हाइपरटेंशन दिवस, हाई बीपी का, उच्च रक्तचाप का दिवस एक मनाया जाता है 27 मई को विश्व लेवल पे। उसी दिन, उसी दिन ये डब्ल्यू एच, डब्ल्यू एच ओ द्वारा, डब्ल्यू एच ओ द्वारा आयोजित जी ट्वेंटी सह ब्रांडेड कार्यक्रम था, जिसमें केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने इसकी अध्यक्षता की और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा 75-25 पहल का शुभारंभ किया गया। इसका उद्देश्य क्या है? इसका मुख्य उद्देश्य है गैर संचारी रोगों के निवारण हेतु प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाओं का सर्वाधिक विस्तार करना। मतलब प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाएं जो सामुदायिक स्वास्थ्य वगैरह होते हैं उनका सर्वाधिक विस्तार करना, मतलब उनको इस हेतु डेवलप करना कि जितने भी गैर संचारी रोग है, गैर संचारी रोग का मतलब जो एक से दूसरे से ऐसे फैलते नहीं है कि एक इंसान से कई लोगों में ऐसे फैल जाएं, ये गैर संचारी रोग। जैसे बीपी हो गया तो बीपी एक इंसान से दूसरे इंसान में नहीं जाता, वो जेनेटिकली जा सकता है बीपी की समस्या, लेकिन फैलता नहीं है कि एक कोई इंसान है फिर दूसरे किसी अन्य इंसान को इससे बीमारी फैल जाए। शुगर की प्रॉब्लम हो गई, जो मधुमेह जिसे कहते हैं, डायबिटीज, तो ये भी गैर संचारी रोगों में ही आता है। तो इन रोगों का निवारण हेतु प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाओं को सक्षम बनाना या उनका सर्वाधिक विस्तार करना पचहत्तर बाई पच्चीस का पहल, पचहत्तर बाई पच्चीस पहल का उद्देश्य है। अब इसमें हम देखेंगे कि इसका राइट आंसर जब देखेंगे तो इसमें जो ऑप्शन हमने बनाए हैं, तो चूँकि अधिकतर कार्यक्रम जितने भी गवर्नमेंट में कार्यक्रम चल रहे हैं तो आज़ादी के 75 वर्ष को टारगेट लेके चल रहे हैं, या कि फिर 2025 को टारगेट लेके चल रहे हैं, या 2030 को टारगेट लेके चल रहे हैं, तो ऐसे क्वेश्चन बनने की संभावना सही रहती है। तो इसका राइट आंसर अब आप तो समझ ही गए होंगे क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, वर्ष 2025 तक उच्च रक्तचाप और मधुमेह वाले 75 मिलियन लोगों को मानक स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान करवाना, यही होगा इसका राइट आंसर। अब ध्यान रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन फ्रेम जरूर होंगे, आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने वाले होंगे। अब जैसे विश्व स्तरीय बैंकों की चर्चा चलती रहती है कि भारत को 5 ट्रिलियन इकॉनमी बनाना है तो इसके लिए बैंक को भी मजबूत करना होगा, परमाणु पनडुब्बियां सशक्त करना है तो इसके लिए भी हो सकता है। तो ऐसे कंफ्यूजिंग पॉइंट दे सकता है, ऐसे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी।